दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं dalacin c 300 capsule के बारे में। Dalacin C 300 capsule Pfizer limited द्वारा बनाया जाता है। इसमें क्लिंडामाइसिन 300 mg content है और इसके मार्केट प्राइस लगभग दो सौ अड़सठ रुपये है। तो चलो इस वीडियो में जानते हैं इसके यूजेस, साइड इफेक्ट और सब कुछ। dalacin c capsule के मुख्य इस्तेमाल। dalacin c capsule का इस्तेमाल बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमण के इलाज में किया जाता है। इसका इस्तेमाल पेट, हृदय, हड्डी, नरम ऊतकों, त्वचा में होने वाले संक्रमण जैसे कि मुहासे के इलाज में किया जाता है। इसका इस्तेमाल ऑपरेशन के बाद होने वाले संक्रमण के लिए भी किया जाता है। dalacin c के कैप्सूल के लाभ। Treatment of bacterial infection. Dalacin C 300 capsule अनेक गुणों वाली एंटीबायोटिक दवा है जो आपके शरीर में बैक्टीरिया के विकास को रोकने का काम करती है। इस दवा को इस्तेमाल कई अलग अलग प्रकार के इन्फेक्शन जैसे कि फेफड़ों, पेट, त्वचा, मुलायम ऊतकों, हड्डियों, जोड़ों, रक्त, हड्डी के इलाज के लिए किया जाता है। यह दवा आमतौर पर आपको कुछ दिनों के अंदर बेहतर महसूस कराती है, लेकिन आपको इसे बताए गए अनुसार लेते रहना चाहिए। चाहे आपको बेहतर महसूस कर रहे हो, समय से पहले बंद करने पर इन्फेक्शन फिर से वापस आ सकता है और फिर इलाज करना और भी मुश्किल हो सकता है। dalacin c capsule की साइड इफेक्ट। इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की जरूरत नहीं पड़ती और नियमित रूप से इसका सेवन करने से साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट बने रहते या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह ले। डालासिन के सामान्य साइड इफेक्ट जैसे पेट में दर्द, मिचली आना, उल्टी, डायरिया, दस्त। dalacin c capsule का इस्तेमाल कैसे करें? इस दवा की खुराक और अनुमाप की अवधि के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें। इसे साबुत निगले, इसे ना ही चबाए, कुचले और तोड़े। dalacin c capsule को खाने के साथ या बिना खाए लिया जा सकता है, लेकिन इसे रोजाना एक निश्चित समय पर लेना बेहतर होता है। इसे यूज करने के कुछ खास टिप्स। डॉक्टर ने आपको dalacin c 300 capsule लेने की सलाह संक्रमण के इलाज और लक्षणों में सुधार के लिए दी है। बेहतर महसूस होने के बावजूद भी इस दवा की कोई खुराक ना छोड़े और इलाज का कोर्स पूरा खत्म करे। इसका सेवन जल्दी बंद कर देने से संक्रमण दोबारा हो सकता है और फिर इलाज करना और कठिन होता है। पेट खराब होने से बचने के लिए इसे भोजन के साथ ले। साइड इफेक्ट के तौर पर दस्त होना शुरू हो सकता है, लेकिन कोई लेकिन कोर्स पूरा हो जाने के बाद दस्त होना रुक जाना चाहिए। अगर यह बंद नहीं होता है तो अपने मल में ब्लीडिंग आता है तो अपने डॉक्टर को सूचित करें। अगर आपको रैश, चेहरे, गले या जीभ में सूजन या फिर सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो dalacin c 300 capsule का सेवन तुरंत बंद कर दे और अपनो, अपने डॉक्टर को सूचित करें। ये जानकारी आपको कैसी लगी दोस्तों? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।